हेलो गाइस, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी को हमारे एक नए वीडियो में। आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं अपने इस Pulsar one twenty five C C और Pulsar one fifty के बारे में। Pulsar one fifty में और Pulsar one twenty five C C में क्या क्या अंतर है वो हम आज के इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। तो चैनल पर अगर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि हमारे इस चैनल पर केवल बाइक से रिलेटेड वीडियोस को हम लाते रहते हैं। तो दोस्तों चलिए बिना समय गवाए स्टार्ट करते हैं आज के इस कमाल के वीडियो को।
आपको इन दोनों बाइकों में कोई ज़्यादा अंतर देखने को नहीं मिलेगा। देखो ये भी जैसी है ये भी वैसी ही है, सिमिलर है दोनों बाइकों में। आपको बिल्कुल भी पता नहीं चलने वाला है कि कौन सी एक सौ पचास है और कौन सी एक सौ पच्चीस है, ठीक है। देख सकते हो आप, देख सकते हो आप दोनों बाइकें सेम है। सिर्फ इसका ये जो बैजिंग है मैं आपको दिखा देता हूँ। ये जो बैजिंग है, बैजिंग को देख करके आपको पता लग जाएगा कि कौन सी एक सौ पचास है और कौन सी कौन सी एक सौ पच्चीस है।
तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो ये बगल से शिमला की ट्रेन चल रही है और उसकी वजह से ही ये आवाज़ आ रही है। ये जो ट्रेन है ये कालका से आई है और ये शिमला की तरफ जा रही है। इसके जाने के बाद फिर हम अपने वीडियो में आते हैं।
और बाकी इसमें आप देख सकते हो जो एक सौ पचास सीसी है इसमें आपको डिस्क ब्रेक मिलेगा पिछले, और इसमें ए बी एस भी है। लेकिन हमारे एक सौ पच्चीस सीसी में कोई डिस्क ब्रेक का ऑप्शन ही नहीं है दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हो। और आगे को फ्रंट साइड में आप देख सकते हो इसमें डिस्क ब्रेक है, लेकिन इसमें भी डिस्क ब्रेक है, लेकिन इसमें ए बी एस है और इसमें नॉर्मल डिस्क ब्रेक ही है दोस्तों। इसमें जब डिस्क ब्रेक आप प्रेस करोगे अगले वाला, ये जा रही है शिमला की तरफ, ये जो ट्रेन है ये शिमला की तरफ जा रही है दोस्तों, देख सकते हो आप। और हम लोग पहुंच चुके हैं सोलन रेलवे स्टेशन। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इसमें जो है इसमें डिस्क ब्रेक है नॉर्मल, और इसमें जो है इसमें डिस्क ब्रेक है ए बी एस, ठीक है। बाकी दोनों में दोनों बिल्कुल सिमिलर है, देखने के लिए आप देख सकते हो बिल्कुल सेम है। आपको बिल्कुल भी पता नहीं लगने वाला है कि कौन सी कितने सीसी की बाइक है। अच्छा एक चीज़ और इसमें मैं चेंज देख रहा हूँ, यहाँ का जो है ये आप देख सकते हो साइलेंसर का जो गार्ड है, ये गार्ड इसमें ब्लैक कलर का दिया गया है और उसमें सिल्वर कलर का दिया गया है।
यही चीज़ इसमें चेंज है और बाकी मेरे नज़र में तो कुछ चेंज नहीं पड़ा, बस थोड़ा सा स्टिकरिंग का फ़र्क है उसमें और इसमें, दोनों में थोड़ा सा स्टिकरिंग का फ़र्क देखने को मिल रहा है, बाकी दोनों बाइकें बिल्कुल सेम है। और इसी वजह से मैं आपको प्रेफर करूंगा जो अगर आप पल्सर ही लेने लेने के शौकीन हो, पल्सर ही लेना चाहते हो तो एक सौ पच्चीस सीसी मत लें, आप एक सौ पचास सीसी की तरफ जाएं। अगर आपके पास पैसा कम है तो ऐसे सिचुएशन में, ऐसे कंडीशन में आप एक सौ पच्चीस सीसी ले सकते हो। बाकी इसमें और उसमें आपको ज़्यादा फर्क नहीं नज़र आएगा। इसमें सिर्फ आपको देखो, इसमें पिकअप कम है, उसमें पिकअप ज़्यादा है, और इसमें माइलेज कम है और उसमें भी माइलेज कम है, दोनों में माइलेज सेम है। इसमें देखो टायर आपको पतला देखने को मिलेगा, उसमें टायर भी देखो आपका मोटा है, तो ये फ़र्क है। और आज का वीडियो बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना, क्योंकि हमारे इस चैनल पर केवल बाइक से रिलेटेड वीडियोस को हम लाते रहते हैं। दोस्तों मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में। वीडियो में अंत तक रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।